नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत पांडे आप सभी के सामने एक बार फिर से हाजिर हूं। आज प्रैक्टिस सेट कुछ हटके, आज हो रहा है करंट अफेयर्स का प्रैक्टिस सेट। तीस क्वेश्चन करंट अफेयर्स के हैं, कहीं से भी करंट अफेयर्स पढ़ते हो, आपको टारगेट है दस नंबर लाने का। दस नंबर लाइए मतलब आपकी करंट अफेयर्स अच्छी है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना देर के हुए। यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पुराने स्टूडेंट सभी अभी से वीडियो को लाइक कर दो। हाल ही में बांग्लादेश के किस ऑलराउंडर को ICC player of the month award दिया गया? आईसीसी क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। तो ये जो अवार्ड मिला है ये मिला है साकिब अल हसन को। ऑप्शन नंबर डी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। देखिए, ब्रिटिश कंपनी हाउस फ्रेश द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में दुनिया के दुनिया में सबसे प्रदूषित देश निम्न में से कौन सा था? तो दुनिया का सबसे प्रदूषित देश 2020 के अनुसार ऑप्शन नंबर सी बांग्लादेश है। याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। विश्व हाथी दिवस, वर्ल्ड एलिफेंट डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व हाथी दिवस ऑप्शंस के अनुसार यहां पर याद रखो 12 अगस्त, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 12 अगस्त को मनाया जाता है विश्व हाथी दिवस। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, मध्य प्रदेश के निम्न किस शहर को भारत का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा, जो सफाई में भी नंबर वन रहता है, बाकी चीजों में भी नंबर वन है। Option number B Indore. Indore Madhya Pradesh की फाइनेंशियल कैपिटल भी कहलाती है। कैपिटल भोपाल है, लेकिन वित्तीय फाइनेंशियल कैपिटल इंदौर कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा ऐप विश्व भर में सबसे ज्यादा बार डाउनलोड किए जाने वाला ऐप बन चुका है? तो यहां पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसके अनुसार टिकटॉक, जो कि भारत में बैन है आपको पता है, ये विश्व में सबसे ज्यादा डाउनलोड होने वाला ऐप बन चुका है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह, भारतीय एथलेटिक महासंघ की समिति के अनुसार देश में हर साल किस तारीख को जेवलिन थ्रो डे मनाया जाएगा? यहां पर सात अगस्त को हर साल जेवलिन थ्रो डे मनाया जाएगा। जेवलिन थ्रो में भारत को स्वर्ण पदक दिलाया है, किसने दिलाया है कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया के अनुसार भारत में क्षय रोग मतलब टीबी के कितने प्रतिशत मामले 15 से 45 आयु वर्ग के हैं? तो कुल पैंसठ परसेंट मामले जो हैं ये 15 से 45 साल के लोगों को टीबी की शिकायत है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, हाल ही में किस देश ने एंथ्रेक्स निमोनिया के एक मरीज के पीड़ित होने का पता लगाया है? तो हमेशा की तरह इन सब चीजों में एक ही देश आगे होता है, उसका नाम है चीन। चीन में मिला है पहला एंथ्रेक्स निमोनिया का मरीज। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ, भारतीय हॉकी टीम ने 41 साल बाद जर्मनी को हराकर टो, टोक्यो ओलंपिक में निम्न में से कौन सा पदक जीता? आप सभी को पता है यहां पर भारतीय टीम हॉकी टीम पुरुष के द्वारा कांस्य पदक जीता गया है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और महिला टीम ने भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। पुराने मुकाबले यदि वो एक मैच जीत जाती तो उनके पास भी पदक होता। क्वेश्चन नंबर 10, हिंदी एवं डोगरी भाषा की किस प्रसिद्ध लेखिका एवं कवयित्री का 81 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? भाषा कौन सी थी? हिंदी एवं डोगरी। नाम है उनका Padma Padma Sachdev ji. Option number A, लेखिका हैं ये, बहुत फेमस और कवित्री। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, अमेरिका ने चीन के साथ बढ़ते तनाव के बीच किस देश को पहली बार हथियार बेचने को मंजूरी दे दी है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा ताइवान। ताइवान को हथियार बेचने पर मंजूरी दे दी है। चीन का दबाव था, उसके बाद भी अमेरिका बोल रहा है देखते हैं जोर कितना बाजू कातिल में है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 12। आईआईटी रुड़की ने किस राज्य के लिए भूकंप पूर्व चेतावनी ईईडब्ल्यू मोबाइल ऐप लॉन्च कर दिया है? तो ये आईआईटी रुड़की ने लॉन्च किया है उत्तराखंड के लिए। यहां पर ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किस लिए है? भूकंप की पूर्व चेतावनी हेतु। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, हाल ही में किस मशहूर फिल्म समीक्षक का चौहत्तरवां वर्ष, चौहत्तर वर्ष की उम्र में स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों के चलते निधन हो गया? तो यहां पर सही आंसर है आपका Rashid Irani ji, option number C, इनका निधन हो चुका है 74 वर्ष की उम्र में। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में किस देश ने तीन से चौदह, तीन से सत्रह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए कोविड नाइन्टीन के टीके लॉन्च कर दिए हैं? तो वो देश बन चुका है आपका UAE। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के सदस्य राष्ट्रों ने कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बढ़ते कर्ज और आर्थिक गिरावट से निपटने के लिए देशों में मदद करने हेतु कितने बिलियन डॉलर की मंजूरी दी है आईएमएफ ने? तो ये जो है ये दी गई है 650 billion dollar. Option number D यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस देश ने विश्व प्रसिद्ध एंटी शिप मिसाइल हारपून का ज्वाइंट कॉमन टेस्ट सेट भारत को देने का फैसला कर लिया है? तो ये अमेरिका देगा। क्या देगा? एंटी शिप मिसाइल है जिसका नाम क्या है? हारपून। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 17, हाल ही में किस भारतीय महिला शटलर ने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है? तो उनका नाम क्या है? वो रेगुलर दो बार जीत चुकी हैं, उनका नाम है PV Sindhu ji, option number B. ठीक है, इन्होंने, ये शटलर हैं, महिला शटलर हैं, टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है इन्होंने। अगला क्वेश्चन देखिए, व्यक्तिगत इवेंट में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन चुकी हैं, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुरुषों में कौन है? तो पुरुषों में है सुशील कुमार जी, इन्होंने बीजिंग ओलंपिक और लंदन, लंदन ओलंपिक में कांस्य जीता था।
एक में रजत एक में कांस्य। अगला देखिए, निम्न में से किस देश को अगस्त 2021 के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा परिसर का अध्यक्षता मिली है? तो यह है भारत के पास, सबको पता है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिसर की अध्यक्षता यूएनएससी की। अगला क्वेश्चन देखिए, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बन चुके हैं अपूर्व चंद्र जी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ये सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के नए सचिव बने हैं। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, भारत के लिए लंबे समय से घरेलू क्रिकेट खेल रहे निम्न में से किस खिलाड़ी ने संन्यास ले लिया है? तो एक नाम याद रखिएगा, मनन शर्मा जी। ये घरेलू क्रिकेट मतलब रणजी ट्रॉफी खेलते थे, बहुत समय से खेल रहे हैं और ये जो है मेन टीम में सेलेक्ट नहीं हो पाए, तो अब जो है बहुत लंबे समय से इन्होंने फिर संन्यास ले लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व मच्छर दिवस कब मनाया जाता है बताइए? तो विश्व मच्छर दिवस मनाया जाता है आपका 20 अगस्त को। ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Rating agency India ratings and research ने वर्ष 21-22 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर का अनुमान कितने प्रतिशत लगाया है? तो ये अनुमान लगाया गया है 9.4 प्रतिशत। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है, हाल ही में किस देश ने संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से दुनिया भर में काम कर रहे शांति सैनिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक प्रौद्योगिकी मंच मतलब टेक्निकल मंच शुरू किया है? तो वो है आपका भारत। भारत ने क्या किया है? शांति सैनिकों की सुरक्षा हेतु यह मंच तैयार किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24, विश्व मानवतावादी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व मानवतावादी दिवस के लिए याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 देख लीजिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच आपदा प्रबंधन पर समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है? तो भारत और बांग्लादेश के बीच में आपदा प्रबंधन पर एमओयू मतलब समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26, टीसीएस कंपनी 17 अगस्त 2021 को कितने लाख करोड़ रुपए के बाजार मूल्य को पार करने वाली दूसरी भारतीय कंपनी बन गई है? तो अब 13 लाख करोड़ रुपए को पार करने वाली दूसरी कंपनी बन चुकी है टीसीएस। कमेंट करके टीसीएस का फुल फॉर्म बताइए, देखते हैं आप लोगों में से कितने लोग जागरूक हो। टीसीएस का फुल फॉर्म क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं को निम्न में से किस परीक्षा में भाग लेने के लिए अंतरिम आदेश पारित कर इसकी इजाजत दे दी है? तो अब महिलाएं भी एनडीए परीक्षा में बैठेंगी, अधिकारी बनेंगी, ठीक है, सेना में अपना सहयोग देंगी, नेशनल डिफेंस एकेडमी, ठीक है, एनडीए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
क्वेश्चन नंबर 28, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदेश में गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये जो प्रतिबंध लगाया गया है ये लगाया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। गोरख धंधा शब्द जो है इसको अब इस्तेमाल करने के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने इस पर प्रतिबंध, प्रतिबंध लगा दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 29, विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व फोटोग्राफी दिवस ऑप्शंस आपके यहां पर ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। 19 अगस्त को मनाया जाता है विश्व फोटोग्राफी दिवस। और ये रहा आपका आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, एक सरप्राइज क्वेश्चन भी है आपके लिए। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने तालिबान के कब्जे के बाद किस देश को सभी वित्तीय मदद रोक दी है? तो तालिबान का कब्जा आप सभी को पता है अफगानिस्तान पर हो चुका है और आईएमएफ ने अब पूरी वित्तीय मदद रोक दी है अफगानिस्तान के खिलाफ। और ये रहा आपका सरप्राइज क्वेश्चन, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही में मंजूरी दी है? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दोस्तों कमेंट आपको क्वेश्चन कैसे लगे? क्या आपको करंट अफेयर्स के ऐसे ही प्रैक्टिस सेट चाहिए? यदि ऐसे ही प्रैक्टिस सेट चाहिए तो हमें कमेंट करके बताइए। आगे भी आपको कोशिश करेंगे कि कमेंट जो है करंट अफेयर्स के प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करा सकें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, आप अपना ख्याल रखिए, आप सभी का दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।